आज हम आपके लिए आलू बैंगन की एकदम टेस्टफुल और डिलीशियस नई तरह की सब्जी की recipe लेकर आए हैं। तो चलिए बताते हैं आलू बैंगन की सब्जी को टेस्टफुल कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले हम कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तभी एक चौथाई चम्मच राई डालेंगे और साथ में डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा और राई को अच्छी तरह से चटकने देंगे। जब ये अच्छी तरह से चटक जाए जीरा और राई, तभी इसके बाद हम दो बारीक काटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर को हम सबसे पहले तेल में डालकर ही पकाएंगे। टमाटर को पहले पकाने से ये जब सॉफ्ट हो जाएंगे तो अब हमारी आलू बैंगन सब्जी को एकदम क्रीमी स्ट्रक्चर मिलेगा और खट्टा रसा मिलेगा, जिससे हमारी सब्जी एकदम टेस्टफुल बनेगी। टमाटर को अच्छी तरह से पकाएंगे। आधा इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच से सात लहसुन की करी को हमने कूट के एक पेस्ट बनाया है। वो पेस्ट हमें टमाटर के साथ डाल के इसे अच्छी तरह से इसमें चलाना है। अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छी तरह से चलाने के बाद इसमें एक टेबलस्पून जितनी हींग डालेंगे। हींग को भी अच्छी तरह से चला लेंगे। टमाटर और अदरक लहसुन के पेस्ट को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट पकाना है। इसके बाद हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और साथ में एक छोटा चम्मच धनिया और जीरा का पाउडर डालेंगे। साथ में डालेंगे टेस्ट के अनुसार एक चम्मच जितना नमक। यहाँ पर हम साथ में बिल्कुल थोड़ा सा एक चुटकी जितना गरम मसाला डालेंगे। सभी सब्जियों में गरम मसाला लास्ट में डालता है, पर हम इसमें पहले ही डाल देंगे। ये मसाले को हमें अच्छी तरह से पकाना है, एकदम ग्रेवी जैसा, जैसी पंजाबी सब्जी में ग्रेवी होती है। ये देखिए एकदम टेस्टफुल ग्रेवी जैसा हमारा ये मसाला बन रहा है। इसे अच्छी तरह से दो मिनट तेल में पकाना है सारे मसालों को। ये देखिए आलू बैंगन की सब्जी के लिए हमारा परफेक्ट मसाला बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पे हमने दो बड़ी साइज के आलू को छिलके निकाल के अच्छी तरह से साफ पानी से धोकर पानी में डुबो के रखा था। अभी हम इसे पानी में से निकालकर सब्जी में ऐड करेंगे। हम आलू को पहले सब्जी में पकाएंगे और बैंगन को बाद में पकाएंगे, क्योंकि आलू को पकाने में दो मिनट ज़्यादा टाइम लगता है बैंगन से। आलू को हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए दो मिनट सब्जी में इस तरह से पकाएंगे। जब ये आधा थोड़ा पक जाए तभी हम इसमें बैंगन डालेंगे। बैंगन को भी हमने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट के पानी में डुबो के रखा था। अब ये पानी में से निकाल कर हम सब्जी में डालेंगे बैंगन को।
तो जब भी आप सब्जी के लिए बैंगन काटे तो उसे काटने के तुरंत बाद पानी में डालकर रखिए, नहीं तो ये बैंगन हमारे काले पड़ जाते हैं और जो सब्जी में इसका कलर आता है वो अच्छा नहीं आएगा। आप देखना हमारी सब्जी एकदम कलरफुल बनेगी। अभी हमें बैंगन को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है। ये देखिए हमारा मसाला एकदम अच्छी तरह से पका हुआ है, जो अच्छी तरह से बैंगन में कोटिंग हो रहा है। इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है आलू और बैंगन को। अभी गैस की आंच को हमने मीडियम कर दिया है, क्योंकि मसाला नीचे से जले नहीं, इस बात का हमें खास ध्यान रखना है। आलू और बैंगन को अभी हम इसे ढककर पकाएंगे। अभी इसमें हमने पानी नहीं डाला है, इसे हम आधा ऐसे ही पकाएंगे, जिससे कई लोग की aloo baingan ki sabji में बैंगन और आलू जब एकदम रसा पानी पानी लगता है और खाने में इतना टेस्टी नहीं लगता है, एकदम फीका लगता है। हमने आलू और बैंगन को ऐसे ही मसालों के साथ तेल में दो से तीन मिनट तक पका लिया है। ये देखिए एकदम अच्छी तरह से इसका कलर अभी भी बना हुआ है। अभी हम इसमें जितना रस्सा करना है उस हिसाब से थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छी तरह से और पका लेंगे सब्जी को। हमें इसमें अभी भी थोड़ा सा पानी कम लग रहा है, हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी आप इसमें एक ही साथ डाल दो, आपको जितना लगता है कि इसमें एक कप आधा कप पानी चाहिएगा उतना एक ही साथ में डाल दो। घड़ी घड़ी दो तीन बार इसमें पानी नहीं डालना। अच्छी तरह से मिलाने के बाद अभी हम इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम आंच पे सब्जी को पकाएंगे। बीच में हम सब्जी को एक बार चला लेंगे और चेक कर लेंगे कि रस्सा है इसमें और ये नीचे से जल नहीं रही है और सब्जी अभी पकने में कितना टाइम है। एक बार हम इसे चेक करके फिर से अभी हम इसे ढककर दो मिनट और पकाएंगे। आलू और बैंगन की सब्जी को पकाने में लगभग पाँच से छः मिनट जितना टाइम लगता है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए फाइनली अभी हमारी सब्जी अच्छी तरह से पक गई है और एकदम तेल और मसाला रस्सा बाहर निकल रहा है। लास्ट में हम इसमें ढेर सारा बारीक काटा हुआ हरा धनिया डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए एकदम टेस्टफुल और डिलीशियस हमारी आलू की सब्जी बनकर तैयार हो गई है। ना ही तो ये रस्से वाली सब्जी है और ना ही तो ये सूखी सब्जी है। आप इसे चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं और साथ में टिफ़िन में भी इसे दे सकते हैं। ये देखिए एकदम टेस्टफुल हमारी सब्जी तैयार है। अभी हम इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आप कभी ढाबा, रेस्टोरेंट या हाईवे होटल पे कभी खाना खाते हैं तो आपको इस तरह की ही आलू की सब्जी मिलती है। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार ये हमारे तरीके से आपके घर पे aloo baingan ki sabji बनाकर अपने परिवार को खिलाइए। अगर वो ungliyan chaatne न रह जाए तो हमारी चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, पर एक बार आप ये recipe ज़रूर ट्राई करें, आपके घर में ये सभी को बहुत ही पसंद आएगी।
ये सब्जी बनाते समय पर यह खास बात का ध्यान रखें कि टमाटर और मसाले को हमने पहले ही पका लेना है और बाद में इसमें आलू और बैंगन को डालना है। recipe पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।